नमस्कार में को रहे हैं आप सभी का स्वागत है देख रहे हैं आप सीनी उस भारत मंडला अध्यक्ष मुकेश ज्रैन के नेतरत्व में आस्ट्रेलिया के मिल्बन शहर में हुए मिल्बन में मंडला अध्यक्ष दल का नेतरत्व मुकेश ज्रैन ने किया लॉयन्स क्लब के सदस्यों ने मंडला अध्यक्ष मुकेश ज्रैन का जोड़दार स्वागत किया मिल्बन में हुए कन्विंशन में 210 देशों से आए हुए प्रतनिधियों ने हिस्सा लिया इसमें ताबरेसियो लुईबरा ने अंतिरास्ट्रे अध्यक्षी शपत ली मुकेश ज्रैन ने आगामी 2024 से 25 के लिए मंडल 321 B1 के मंडला अध्यक्ष के पद पर शपत ग्रहन की स्वागत कारिक्रम में मंडल के कईपूर गवर्नर्स के साथ लोईन राजीव जैन, लोईन मोहत बंसल, लोईन डॉक्टर आर्सी मिश्रा, उप मंडला अध्यक्ष प्रधम, लोईन आनंद अरुनेश, लोईन बद्री अगरवाल और लोईन विशाल दिक्षत इत्यादी ल लोग हम लोग थे और बहुत भड़ियां हम लोगका सफर रहा चाशिवस का और बहुत ही बड़ियां यह दिन जो है यादिद और जो भी इंतियामात थे बहुत ही बढ़ी है और अच्छे थे अब बहुत से विदेशों के सब लोगों से ने ने लोगों से मुलाकात हुई नए नहीं हम लोगों ने और ने पॉल्सी से उसके बारे में पता चला और जो एक महौद होता ना तीस यार आदमी एक साथ जुठो करके और हर समय मिलना पिन एक्षेंज करना लोगों से मिलना बहुत अच्छा लगा इसमें कहीं हम लोगों के अलग अलग डिनर्स भी होते हैं उसमें भी हम लोग शामिल हुए जैसे कि सामे का हमारा डिनर होता है डीजी का बैंकर अलग होता है सब में हम लोग शामिल हुए तो बहुत ही आदगार हो अच्छा सफ़र रहा यह दुर्भागवश है कि हम लोग लोट के आए तो मेलवान से जब कल हम लोग उतरे हैं तो एर इंडिया की फ्लाइट का पॉक्पु जो लगेज वाला होता हो खुल नहीं पाया तो हम लोग को आए हुए मुझको रिसीव करने बाहर से भी आए हैं गोंडा बहराइज और लेडीज भी हैं मैं देख रहा हूं और पास डिस्टिक गवर्नर्स भी हैं सभी लोग आए सबका मैं धन्यवाद देता हूं घरदय की घरायों से हमारे किलब के सभी सदस जितने आए हैं यहा कि और से सभी डिस्टिक के सीनियर लाइन लीडर्स महिलाएं और पदा दिकारी यहां पर मुकेश जी को जो आश्टेलिया से आज लोटे हैं उनका स्वागत करने के लिए हैं हम लोग की साथ नोटिस पर इतनी बड़ी संख्या में आप लोग उपस्तित हुए हैं और कि इसमें भी इसी तरीके से हमारे कारकरमों में आप सोवा बढ़ाते रहेंगे और आपके पदिनतर से हम आगे बढ़ते रहेंगे और जिले में एक ऐसा काम करेंगे जो अभी तक नहीं हुआ है बहुत बहुत धन्यवाद लोग वैशा का मौका है और सारी हमारे आधेंडिये डिस्टिक गवर्नर साब, हमारे पास डिस्टिक गवर्नर साब, सारे लोग आए हुए और सबकी सुर्थी और जोश का कोई सरुकार नहीं है और बहुत ही मज़ा आ रहा है सबको, तो इस तरह की चीजे आके चलती रहें, कारवा चलता रहें और इसी डिस्टिक गवर्नर स्री मुकेश जहन जी, शपस ग्रेंड करके लोटे हैं, हम समी डिस्टिक 321B1 के लाइन सदस्टों ने उनका बड़ी संख्या में आके लखनोई स्टेशन पे स्वागत किया है, और उन्होंने हम सब को भी बड़े प्यार से धन्यवाद दिया, और हम आने वाले जो लाइनिस्टिक एर्थ है, एक जुलाई से पिडित वानवता की सेवा करने के लिए तयार हैं, और आने वाला वर्ष लाइनिजम का नई उचाईयां लेके आएगा, और पिडित वानवता की सेवा करने के लिए लगातार हम सब तत पर रहेंगे, धन्यवाद. मैं लाइन नेरेशन नगरवाल, केमिनेट सेकर्टी 2023-2024, मैं हमारे गवर्नर 24-25 के गवर्नर लाइन मुकेश जैन जी हुए हैं, वो अस्टेलिया से अपनी शपत लेकर का हैं, उनके साथे कई लोग बिस्टिक से और कभी कई लोग गये थे, वो सभी आज ट्रेंज से वापस समय बताएंगे, मैं लोईन मिशाल सिरा, पार दिस्टिक गवर्नर 321-21, आज हमारे बंडल के आने वाले दिस्टिक गवर्नर लाइन मुकेश जैन, अपने साथियों के साथ, और स्टिलिया से जी शफत लेकर आएं मेल बोन से, हम यहां सब पास दिस्टिक गवर्नर सारे मे गवर्न लाइन परमजीर जी जो बर्रामपुर से आए हैं, उनका स्वागत करते हैं, और हम आपको बताना चाहेंगे कि यह जो शबत गहन करके हमारे बुकेश जैन दिस्टिक गवर्नर, एक जुलाई से इनका कालेकर शिरू हो जाएगा, और एक जुलाई से परमजीर जाएंगे यहां ठीट बन बीवन को, यही मेरी कामना है जहिन जेनलन स्वागत करते हैं, और हम सबी लाइन्स लोगों ने यहां पर उनका भव्वे स्वागत किया है, और यह एक परिपार्टी है, लाइन्स क्लाब एक माध्यम है, सिवाकारे करने का इंटरनेशनल में एक पचास लाइन्स से हैं, यह वर्ल्ड की एक ऐसी संस्ता है, जो सिवाकारे मुझूटी रहती है, मैं भूरी भूरी प्रशंसा करता हूँ अपने आने वाले गवर्नर की, इनका यह वर्ष बहुत यह उत्तम होगा, बहुत बहुत शुक्रामना हैं, जैहिन जैलाइन्स वाइ मैं अपने गवर्नर की, हमारे साथ दीघ्या गवर्नर भी है, इननों के इसाथ में लोग मिलके बहुत बढ़िया कार करेंगे, और परवर्बनाचक यह वर्लास जैया दिए अगला साल हमारा बहुत बढ़िया लिए लिएगा, उसके साल विनौत अकरवाल, 321 B1 से, मैं मु इंडिया का जंडा मेलबॉर्ण की धर्ती पे खेराया है कम से कम एक हजार लाइन इंडिया का जो वहाँ पर हमारे साथ था हर आदमी के हाथ में जंडा था जाहिर है ऑस्ट्रेलिया के मिलबॉर्ण शहर में हुए 106 लॉयंस इंडिया भर के देशों ने हिस्सा लिया बताने इंडिया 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 बर्च का सबसे बड़ा आयोजन है हजारों लॉयंस और लियोस ने मिलबॉर्ण की सडकों पर पारंपरिक पोशाक में अपने देशों का प्रतिनिधित्व करते हुए परेड मार्श किया भारत से 10 मॉल्टिपल जिलों ने सम्मेलन में भाग लिया वहीं इस वैश्विक आयोजन में भारत ने अपनी सम्रिद सांस्वितिक विरासत को जागर किया और इंतराश्ट्री स्तर पर भारत को रिखांकित किया फिलाल इस खबर में बस इतना है देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहे आप सी नियूस भारत